दोस्तों, काफ़ी सारे लोग जो कि एसबीआई की नेट बैंकिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं, एसबीआई के नेट बैंकिंग के एप्लीकेशन योनो में उनको काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है जब से सिम बाइंडिंग का फीचर आया है। सिम बाइंडिंग यानी कि जो मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट में रजिस्टर है वही मोबाइल नंबर आपके अब फ़ोन में लगा हुआ होना चाहिए, यानी उस मोबाइल नंबर से जुड़ी हुई सिम आपके फ़ोन में होनी चाहिए, तभी योनो काम करेगा। लेकिन काफ़ी सारे लोग जब योनो में उसी नंबर से रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं वापस से, या फिर जिनके पास पहले से योनो था और उसमें वापस से उसी को चलाना चाह रहे हैं, तो उनके Technical Error 001 करके मैसेज आ रहा है, या फिर कुछ लोगों के मैसेज आ रहा है फेल टू इनिशिएट मैसेज। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा कि Technical Error 001 का क्या सॉल्यूशन है, और मैं वो इलाज बताऊंगा कि आज तक यूट्यूब पर उस तरीके का आपको कोई सॉल्यूशन नहीं मिला है। इस तरीके की आपको काफ़ी वीडियो मिल जाएंगी जिस पर आपको Technical Error 001 का सॉल्यूशन बताएंगे, लेकिन आपको Complete Solution किसी वीडियो में नहीं मिलेगा। तो इस वीडियो के लास्ट तक बने रहना और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे ही आपने योनो के एप्लीकेशन को प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड किया, या फिर आपने अपने पुराने वर्जन को अपडेट किया, और अपडेट करते ही क्या होता है, आपके मोबाइल फ़ोन से जो आपने नंबर सेलेक्ट किया है, सिम वन, सिम टू, जो भी सिम आपने बैंक अकाउंट में रजिस्टर की हुई है, उससे एक मैसेज जाता है। अब काफ़ी लोगों के साथ ये दिक्कत आ रही है कि जो नंबर उनके फ़ोन में लगा हुआ है, जो उनका परमानेंट नंबर नहीं है, लेकिन उन्होंने बैंक अकाउंट में दिया हुआ है और उसमें उनके बैलेंस नहीं है। आपको ध्यान देने योग्य बात यह है, आपको मैं बता देता हूँ, आजकल मैसेज भेजने के लिए भी आपको बैलेंस अलग से डलवाना पड़ता है मैसेज का, अगर आपने अनलिमिटेड फ्री वाला रिचार्ज नहीं करवा रखा है तो। तो काफ़ी लोगों के साथ तो ये दिक्कत हो रही है कि उनके फ़ोन में बैलेंस है लेकिन उनके फ़ोन से मैसेज नहीं जा रहा। तो आपको बता दूं कि एक सौ उनतीस रुपये का मिनिमम रिचार्ज आप जब करोगे तभी आप अपने फ़ोन से मैसेज भेज सकते हो। अगर आपने फ्री वाला प्लान नहीं लिया है तो आपको एक सौ उनतीस रुपये का मिनिमम रिचार्ज करना पड़ेगा, तब आपके फ़ोन से मैसेज जाएगा और उसके बाद आप योनो शुरू कर पाएंगे। अब, अब काफ़ी लोगों के फ़ोन से मैसेज ही नहीं जाता है क्योंकि उनके Technical Error 001 करके मैसेज आ जाता है। इसके दो कारण होते हैं। पहला कारण तो ये होता है कि आप जिस सिम से मैसेज भेज रहे हैं, यानी कि जो नंबर आपके बैंक अकाउंट में रजिस्टर है उसमें बैलेंस नहीं है। बैलेंस नहीं है तो आप एक सौ उनतीस रुपये का रिचार्ज करवाइए, जब मैसेज जाएगा। किसी किसी के दिक्कत ये होती है कि उनके मैसेज का बैलेंस तो है लेकिन फिर भी मैसेज नहीं जा रहा है, तो आपको मैसेज सेंटर नंबर की सेटिंग ठीक करनी पड़ेगी और बैंक के जिस नंबर पर मैसेज जाता है वो नंबर मैं आपको बता देता हूं कि उस पर आप टेस्ट में हाई लिख कर भी भेज सकते हैं। अगर उस नंबर पर आपके मैसेज जा रहा है, आप जनरल मैसेज भेज के देखिए अपने मैसेज बॉक्स में जाकर, अगर वहाँ से आपके मैसेज जा रहा है तो आपका योनो चालू हो जाएगा। अगर वहाँ से भी मैसेज नहीं जा रहा है तो आपको अपने सिम की मैसेज सेटिंग ठीक करनी पड़ेगी। आज तक किसी वीडियो में आपको मोबाइल नंबर नहीं बताया है जिस पर बैंक के सर्वर पर जिस नंबर पर मैसेज जाता है, वो नंबर मैं आपको बता देता हूँ कि उस नंबर पर जब तक मैसेज नहीं जाएगा तब तक आपका योनो एक्टिवेट नहीं होगा।
आपके फ़ोन से double seven one eight nine six five three one six इस नंबर पर ऑटोमेटिक मैसेज जाता है, तब आपका नंबर वेरीफाई होता है योनो के सर्वर से, तब आपके फ़ोन से योनो चलता है। अब आप बार बार technical error S B zero zero one देखते रहते हैं, आपको पता ही नहीं चलता है कि आपके फ़ोन से मैसेज गया या नहीं गया। आप इस नंबर पर अपने मैसेज बॉक्स में जाकर एक मैसेज भेज सकते हैं ताकि आपको पता चल जाए कि आपके फ़ोन से मैसेज सेंड हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। नहीं तो आपके बार बार technical error S B zero zero one या फिर can not process now please try again later इस तरीके के मैसेज आते रहेंगे। तो आप जैसे इस नंबर पर मैसेज भेजेंगे और आपके फ़ोन से सक्सेसफुली मैसेज सेंड हो जाएगा तो आपका योनो की प्रक्रिया आगे बढ़ जाएगी। कई कई लोगों के फिर भी नहीं चल रहा तो उनको YONO lite S B I app का इस्तेमाल करना चाहिए। YONO lite S B I app को जैसे ही वो लॉगिन करने की कोशिश करते हैं, उनके फिर से एक मैसेज आ जाता है क्योंकि एस बी I ने अब ज़रूरी कर दिया है कि अपना लॉगिन पासवर्ड नब्बे दिन के अंदर चेंज करें। ज़्यादातर लोग अपना लॉगिन पासवर्ड चेंज नहीं करते हैं, इसलिए सिक्योरिटी के कारण एस बी I ने ऐसा किया है। जैसे ही योनो लाइट एस बी I को चालू करना चाहते हैं तो वहाँ पर मैसेज आ जाता है कि आपने अपना लॉगिन पासवर्ड नब्बे दिन से चेंज नहीं किया है, इसे आप चेंज करें। तो आपको चेंज करने के लिए W W W dot online S B I dot com पर जाना होगा और वहाँ पर अपना यूज़र नेम और पासवर्ड से आपको लॉगिन करना होगा और अपना पुराना पासवर्ड डालकर आपको नया पासवर्ड चेंज करना है। जैसे आप पासवर्ड चेंज कर लेंगे उसके बाद आप योनो लाइट एस बी I को इस्तेमाल कर पाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके की एरर का यही सॉल्यूशन है और आप कितनी भी कोशिश कर लीजिए S B zero zero one error आपकी तब तक सॉल्व नहीं होगी जब तक आपके फ़ोन से एस बी I का जो सर्वर है योनो का, उस पर जो मैंने आपको नंबर बताया है उस नंबर पर जब तक मैसेज नहीं जाएगा तब तक आपकी यह समस्या सॉल्व नहीं होगी। तो आप ध्यान दें कि आपके फ़ोन में आउटगोइंग मैसेज की फैसिलिटी होनी चाहिए। अगर मैसेज नहीं जा रहा है तो आप एक सौ उनतीस रुपये का रिचार्ज करें, उसके बाद भी मैसेज नहीं जा रहा है तो मैसेज सेंटर नंबर चेक करें, क्योंकि किसी भी नंबर पर मैसेज नहीं जाएगा। इस नंबर पर आप मैसेज भेज के देखें, किसी और नंबर पर मैसेज भेज के देखें अपने दोस्त के, आपके कहीं भी मैसेज नहीं जाएगा। तो आपके मैसेज जाना बहुत आवश्यक है। और मैसेज जाने के बाद भी अगर आपका योनो नहीं चल रहा है तो आप क्या करिएगा, अपने ऐप्स में जाइएगा, फ़ोन की सेटिंग्स में जो ऐप्स आते हैं और वहाँ पर योनो में क्लियर डेटा और क्लियर कैश मेमोरी करिएगा, तो आपका योनो चल जाएगा पक्का, गारंटेड हंड्रेड परसेंट। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।